हेलो फ्रेंड्स, serial Anupama में आज का episode काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाला है, जहाँ पर दिखाया जाता है कि समर सभी घर वालों को गुड न्यूज़ सुनाता है और पागलों की तरह खुश हो रहा होता है। जिसके बाद में उधर से वनराज भी आ जाता है कि घर वाले मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे, मुहूर्त हो का टाइम हो रहा है और पूजा का समय हो रहा है और मैं इतनी देर से बाहर था। जिसके बाद में वो गेट पर ही खड़ा हो जाता है क्योंकि सारे घर वाले अंदर खुश होते हैं और समर को सब लोग पूछते हैं कि आखिर हुआ क्या, हमें तो बताओ खुशखबरी। और वो सबको बताता है कि माँ के अकाउंट में आज लक्ष्मी जी आ गई हैं और कहता है कि जो ट्यूशन जो उन्होंने क्लासेस स्टार्ट की है उसकी उनकी ऑनलाइन फ़ीस आ चुकी है और उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो चुकी है। जिसके बाद समर अपना फ़ोन से उसके अमन भी दिखाता है और सब लोग खुश होते हैं, उसे कॉन्ग्रेचुलेट भी बोलते हैं और Anupama वाह और माँ जी का आशीर्वाद लेती है। ये सब कुछ वनराज सुन लेता है और वो सोचता है, उसके पास में उसके बॉस का कॉल आता है और वो सोचता है कि अब देखना मैं भी अपने प्रमोशन और आज का जो अमाउंट उसे बताऊँगा ना बोनस वाला, उसको देख के तो उसके होश उड़ जाएँगे। और वो जल्दी से कॉल रिसीव करता है, लेकिन बॉस तो उसे सुना देते हैं कि जो प्रेजेंटेशन तुम लोगों ने बनाया था और दिया था वो प्रोजेक्ट हमें नहीं मिला है और ये दिवाली मेरे लिए जो अगर बेकार रही है तो तुम्हारे लिए भी कोई अच्छी नहीं जाने वाली हो और इसका भुगतान तुम्हें भी करना पड़ेगा। और वो फ़ोन कट कर देता है और वनराज को गुस्सा आता है, वो घर से बाहर चला जाता है वापस। और तभी वहाँ पर उसे एक तरफ तो Anupama तो दूसरी तरफ काव्या नजर आती है। Anupama उसे कहती है कि तो क्या हुआ, अब आज के बाद में ये सब कुछ ही तो होने वाला है। दूसरी तरफ से काव्या नजर आती है, वो सच में काव्या आती है वहाँ पर और काव्या कहती है कि मैं वो मैं बार बार तुम्हें कॉल कर रही थी लेकिन कॉल रिसीव नहीं कर रहे थे, आप बॉस का कॉल आया है और वो प्रोजेक्ट हमें नहीं मिला है। वनराज कहता है मेरे पास भी कॉल आ चुका है और ये सब कुछ तुम्हारी ही वजह से तो हुआ है, तुम अगर तुम मेरे पंद्रह मिनट इंतजार कर लेती तो ये प्रोजेक्ट हमारे हाथ में होता। और उसे दोष दे देता है तो वो भी सुना के चली जाती कि नेक्स्ट टाइम टाइम पर आना और खुद ही प्रेजेंटेशन देना, और वो सुनाकर वहाँ से चली जाती है। उधर सारे घर वाले वनराज का इंतजार कर रहे थे और वनराज कहीं दूसरी जगह बैठा होता है और काफ़ी ज़्यादा गुस्से में होता है और वहाँ पर उसे वॉचमैन पैसे माँगता है तो वो उसे पचास रुपये दे देता है। तो कहता है कि सर ये क्या पचास रुपये, फ्लैट वाले लोग भी सौ रुपये दे देते हैं, ये तो आपकी इज्जत का सवाल है। तो उससे झगड़ा करने बैठ जाता है वनराज और इसी चक्कर में उसका उससे बहस हो जाती है और वहाँ पर लोग इकट्ठे हो जाते हैं, उसे देखने लगते हैं। वनराज पर काफ़ी बुरी तरह से चिल्लाता है कि क्या तुम मुझे औकात दिखाओगे, क्या तुम मुझे सिखाओगे कि कैसे अपनी इज्जत बनाई जाती है, और उसे काफ़ी कुछ सुना देता है और वहाँ पर लोगों से बहस हो जाती है। दूसरी तरफ घर वाले इंतजार कर रहे थे और लक्ष्मी पूजन का मुहूर्त निकला जाता है और Anupama समर को कहती है कि तुम काव्या को कॉल लगाओ, लेकिन वो कॉल वहाँ पर वहाँ पर वो कह देती है, मैसेज टेक्स्ट कर कर बता देती है कि तुम्हारे पापा यहाँ पर नहीं है। उधर तोसू कॉल पे कॉल कर रहा होता है लेकिन वनराज झगड़े के चक्कर में उसका फ़ोन नहीं देखता है। दूसरा फिर लक्ष्मी पूजन का समय निकल रहा होता है तो Anupama ही वहाँ पर दिखाया जाता है कि पूरी तैयारी कर लेती है लक्ष्मी पूजन की।
को जब तक वनराज वहाँ पर तोसू का फ़ोन देखता है कि अरे मुहूर्त निकला जा रहा है और मुझे जल्दी से घर पहुँचना है और वो जल्दी से घर पहुँचता है। जैसे ही वो दरवाजे पर देखता है कि सारे घर वालों से पहले ही लक्ष्मी पूजन कर रहे हैं और Anupama उस पूजन में उस वो लक्ष्मी पूजन कर रही है, जिसके बाद उसको गुस्सा आता है और जैसे वो दरवाजे के अंदर आने वाला आता है, वहाँ पर लटकी हुई माला उसके सामने आ जाती है और उसे और ज़्यादा गुस्सा आता है और उसे तोड़कर फेंक देता है और अंदर आता है और वह Anupama वहाँ से पूजा में लगी रहती है और वनराज जैसे ही घर के अंदर जाता है उसकी पर उसे वो मंदिर उस वहाँ पर लगी हुई फ़ोटो में उसकी परछाई देख लेती है कि वनराज अंदर आ गया है। पहले तो पति का होने का फ़र्ज भी नहीं निभाया तो कोई बात नहीं, लेकिन बेटे होने का फ़र्ज तो हमेशा निभाते थे। वहाँ पर दिखाया जाता है कि बा काफ़ी परेशान होती कि वनराज पूजा में नहीं और पच्चीस साल से मेरा बेटा ही तो इसकी पूजा करते आया है। वनराज गुस्से में अपने रूम में चला जाता है तो दूसरी तरफ पूजा खत्म होने के बाद में सभी लोग लक्ष्मी जी की आरती करते हैं और मीनू कहती है कि मामा जी के बिना हम ये दिवाली कैसे सेलिब्रेट करेंगे। तो बाबा नानू कहते हैं कि अरे कोई बात नहीं, इसका इंतज़ार करेंगे तो सुबह ही हो जाएगी, हमें तो दिवाली सेलिब्रेट करनी चाहिए और जब वो आएगा तो हमें ज्वाइन कर लेगा। सब लोग दिवाली सेलिब्रेट करने लग जाते हैं तो Anupama वहीं पर वो पूजा की थाली लेकर पवनराज के पास में जाती है और कहती है कि आप घर वालों को ये सजा क्यों दे रहे हैं। और वो कहता है कि ये सब पूजा का हक मेरा था, तुमने पूजा कैसे शुरू कर दी। सब लोग इंतजार कर रहे थे तो वो कहती है कि मुहूर्त तो इंतजार नहीं कर सकता ना, मुहूर्त तो निकला ही जा रहा था ना। जिसके बाद में वनराज उस पर गुस्सा होता है और उन दोनों में बहस हो जाती है और आज का episode यहीं खत्म होता है। आने वाले episode में दिखाया जाएगा कि वनराज Anupama गुस्से में हाथ भी उठा देता है और Anupama कहती है कि आपको ये आज तो ऐसा कर दिया लेकिन आगे से मत करना, अभी ये इतना तो मैं सब सह चुकी हूँ लेकिन आगे मैं ऐसा सब कुछ नहीं सहूँगी, तो अपनी औकात में रहिएगा। और वनराज कहता है कि तुम्हारे ज़्यादा पर निकल आए तो उड़ान भरनी है तो पर तो निकालने ही होंगे ना। और वनराज डर जाएगा एक बुरी तरह से कि Anupama इतना कुछ भी उसके सामने कर सकती है। तो दोस्तों अब आने वाले episode काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाले हैं। साथ में नया प्रोमो रिलीज हुआ जिसमें वनराज की सारी सच्चाई सब घर वालों के सामने आ जाएगी और क्या होगा उसके बाद उसके जल्द ही लेकर episode की अपडेट हम हाजिर होंगे हमारे चैनल पर। तो चैनल को सब्सक्राइब। आज का episode आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ।